सो हेलो एवरीवन बात करते हैं आज sarveshwar foods लिमिटेड के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं गिरावट हो गई है इस शेयर में। न्यूज़ के चलते इस शेयर में एक दो दिन से काफ़ी अच्छा मूवमेंट बन रहा था, अप ट्रेंड मूवमेंट इस शेयर में दिख रहा था, लेकिन आज एकदम से इस शेयर में गिरावट हो गई है और ये एलसी में लॉक हो चुका है। सो, क्या इसका सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है एंड क्या इसकी रेजिस्टेंस लेवल है, ये मैंने वैसे प्रीवियस वीडियो में भी बताई थी। अगेन यहाँ पर एक सपोर्ट रेजिस्टेंस बन रहा है, सो बताती हूँ इस वीडियो में आगे। पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर क्या क्या इसके रिटर्न्स रहे हैं, बट उससे भी पहले आप लोग हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर दिया था हमने बायोकॉन का शेयर, आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन होने वाले हैं क्योंकि मिड टर्म पर्सपेक्टिव से दिया था। सो ओवरऑल यहाँ पर थर्ड टारगेट इसका डन होने वाला है। बात करें हम sarveshwar foods लिमिटेड के रिटर्न्स के बारे में, सो यहाँ पर आज तो एलसी में लॉक है ये शेयर। फाइव डेज में आप देखेंगे 28% इस शेयर के रिटर्न्स रहे हैं, बढ़िया रिटर्न्स दिए हैं इसने। न्यूज़ के चलते ये रिटर्न्स रहे हैं। वैसे वन मंथ में आप देखेंगे 18% रिटर्न्स हैं, पॉजिटिव रिटर्न्स है अभी भी। पास्ट सिक्स मंथ में यहाँ पे कुछ रिटर्न्स नहीं है, नेगेटिव रिटर्न्स हैं। एंड ईयर टू डेट में देखा जाए, आप देखेंगे ईयर टू डेट में यहाँ पे भी ठीक ठाक रिटर्न्स है, बढ़िया रिटर्न्स है 89%, जिस हिसाब से ये पेनी स्टॉक है। और वन ईयर में भी नेगेटिव रिटर्न्स है इसके। रिटर्न्स इसके ठीक ठाक नज़र आ रहे हैं, ज़्यादा अच्छे नज़र नहीं आ रहे हैं, बट आजकल में इसके अच्छे रिटर्न्स नज़र आ रहे थे। न्यूज़ के चलते ये रिटर्न्स अच्छे नज़र आ रहे थे, बट नाउ ये एलसी में लॉक हो चुका है, लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे स्टार्ट कर दी है। सो अब क्या इसका सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है, इस बारे में बात करते हैं। यहाँ पर वैसे मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में ये भी बताया था, ये 10.85 रुपीज़ इसका स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंस है। अगर ये इसके अबाव सस्टेन करता है तो अच्छा खासा जाता हुआ दिख सकता है। आप देखेंगे वैसे तो आज इसकी ओपनिंग ट्वेल्व रुपीज़ के अबाव ही हुई थी, तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी हो गई है। बाकी यहाँ पे अभी के लिए जो इसका सपोर्ट नज़र आ रहा है ये है टेन पॉइंट एट फाइव रुपीज़ का, ठीक है। जो अभी तक रेजिस्टेंस थी वो अब सपोर्ट का काम करेगी। एंड सेकंड सपोर्ट लेवल यहाँ पर इसका नज़र आ रहा है समथिंग अराउंड 9.50 रुपीज़ के अराउंड, ठीक है। और थर्ड सपोर्ट लेवल इसका 8.40 रुपीज़ के अराउंड नज़र आ रहा है। सो अभी तो होल्ड रखिए इस शेयर को, बाकी पेनी स्टॉक है, पेनी स्टॉक में ज़्यादा इन्वेस्ट मत ही कीजिए, ठीक है। सो अपने रिस्क में कुछ क्वांटिटी ही इस शेयर में आप लोग बाय करने का सोच सकते हैं, क्योंकि ये अपने रेजिस्टेंस के अबाव इसने कल क्लोजिंग दी थी। बाकी न्यूज़ के चलते अच्छा मूवमेंट दिखाया इसने। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से होल्ड करने का सोच सकते हैं, अदरवाइज़ अगर कोई फ्रेश एंट्री लेने का सोच रहे होंगे जो, ठीक है।
अब जो इसकी रेजिस्टेंस है, इसने कल यहाँ पर इसके अबाउट सस्टेन किया था, अब थर्टीन रुपीज़ तक हो सकती है इसकी next resistance. So at your own risk buy करने का आप लोग सोच सकते हैं, मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं कर रही हूँ। Penny stock long term perspective से ही कुछ क्वांटिटी, पचास सौ क्वांटिटी ही लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव से बढ़िया रहती है। बाकी यहाँ पर जिनके पास शेयर है सो अभी तो ऑप्शन यही है, होल्ड रखिए, क्योंकि सेल तो नहीं होगा, ऑलरेडी ये एलसी में लॉक है अभी। आई होप आप लोगों को वीडियो समझ आई होगी, पसंद आई होगी। Thanks for watching this video.